आजकल जो है आपने देखा है कि रिसेशन के ऊपर बहुत ज़्यादा बातचीत चल रही है और पूरा पूरा वर्ल्ड ही आजकल मेरे ख्याल इस बारे में बात कर रहा है।
कल ये एक सर्वे भी आया था, इस पे भी मैं काफी टीवी पे वगैरह पे था, तो ये भाई इंडिया में रिसेशन आने का चांस 0% है।
श्रीलंका के बाद सेकंड नंबर पर pakistan आता है। pakistan के हालात दिन ब दिन ख़राब होते जा रहे हैं और इंडिया का ज़ीरो रिसेशन है।
हमारे पास जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है 588 बिलियन डॉलर है, which is third highest in the world.
आपके पास सिर्फ चीज़ें इंपोर्ट करने के लिए 6 हफ्ते का आपने ज़रूरियात ज़िंदगी हैं जिसमें अद्वियात शामिल हैं, 6 हफ्ते के पैसे रह चुके हैं, लेकिन वो मेरे इंफॉर्मेशन के हिसाब से वो 6 हफ्ते से भी कम के पैसे मौजूद हैं।
80% प्रोडक्शन डाउन क्यों है? कुछ नहीं पता चाइना में क्या हो रहा है। रूरल बैंकों में पैसा नहीं है, चाइना में 25%।
दूसरी कंट्रीज के साथ वो इंडियन रुपीज़ के अंदर करना शुरू कर दी उन्होंने, तो ये भी एक वजह है कि उनकी इकॉनमी अच्छी है।
अब आप फूड की बात करें, हमारे पास इतना खाना है, इतना वीट है कि हम पूरे दुनिया को खिला सकते हैं।
चाइनीज करेंसी जो है वो भी डॉलर के मुकाबले में डिवैल्यू हुई है।
अब डॉलर की जरूरत नहीं है, अब हम रुपयों में तेल खरीद सकते हैं ईरान से। तो ये जो रुपी ट्रेडिंग हमने कर ली, इससे हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बचता है।
लेकिन
रेटिंग एजेंसीज ये कह रही है कि pakistan की सियासी सूरत हाल की वजह से इनकी मईशत जो है इतना डिक्लाइन का शिकार है।
देखिए नहीं, pakistan में दो चीजें खतरनाक हैं। नंबर 1, हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर नहीं है।
तो मेरे ख्याल है Bharat में रहने वालों के लिए तो बहुत अच्छा होगा और काफी उनको फायदा हो सकता है।
हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। Hindustanspecial में आपका स्वागत है। दोस्तों, दुनिया भर के तमाम देशों में मंदी की संभावना को लेकर चिंता बढ़ रही है, लेकिन आर्थिक जगत से Bharat के लिए अच्छी खबर आ रही है। ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट के मुताबिक Bharat में मंदी की संभावना 0% है, यानी कि Bharat में इस रिसेशन की पॉसिबिलिटी बिल्कुल जीरो है। लेकिन इस सर्वे में यह सामने आया है कि एशिया के कुछ देशों में मंदी का जोखिम बढ़ रहा है। सर्वे में इसके पीछे यह वजह सामने आई है कि बढ़ती कीमतों की वजह से केंद्रीय बैंक को ब्याज दरों में बढ़ोतरी करनी पड़ रही है। हालांकि इस सर्वे के मुताबिक Bharat में आर्थिक मंदी की संभावना बिल्कुल शून्य है। pakistan, श्रीलंका के साथ साथ चीन में भी इस मंदी के आसार देखने को मिलेंगे। Pakistan मीडिया Bharat में आर्थिक मंदी की संभावना 0% देख सकते में है और चर्चा कर रहा है कि ऐसा कैसे हो सकता है, जबकि हमारे यहां 20% रिसेशन की संभावना जताई जा रही है।
आजकल जो है आपने देखा है कि रिसेशन के ऊपर बहुत ज्यादा बातचीत चल रही है और पूरा पूरा वर्ल्ड ही आजकल मेरे ख्याल इस बारे में बात कर रहा है। आप किस तरह से देखते हैं इसको?
देखिए आरजू जी, 2-3 ही आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछा। कल ये एक सर्वे भी आया था, इस पे भी मैं काफी टीवी पे वगैरह पे था, तो ये भाई इंडिया में रिसेशन आने का चांस 0% है। तो अब हमारे अपोजिशन वाले कहते हैं भाई ये कैसे, ये सर्वे गलत है।
सही।
ठीक है, अपोजिशन, देखिए अपोजिशन तो यार सिर्फ अपोज करती है ना, उनको मतलब नहीं है सच क्या है झूठ क्या है। कह रहे ये सर्वे गलत है। अगर आज एक सर्वे आ जाए, वो बोले इंडिया में रिसेशन आएगा, बोले देखो वो लल्लू लाल एंड कंपनी इंग्लैंड ने ये सर्वे छापा, अब तुम्हारे यहाँ रिसेशन आएगा। अब फिर मैं आपको चलिए कुछ फैक्ट्स दे देता हूँ।
जीरो कैसे सर, जीरो कैसे?
मैं बिल्कुल, ये आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा, मैं आपको कुछ फैक्ट्स दे देता हूँ।
हम्म।
ये थोड़ा थोड़ा टेक्निकल हो जाएगा, 2-3 मिनट में मैं प्रिसाइसली इसको कंप्रेस करके समझाने की कोशिश करूँगा। अभी आरजू जी, सबसे पहले हमारे पास जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है 588 बिलियन डॉलर है, which is third highest in the world, ठीक है जी। दूसरी बात, अभी जो हमारा इन्फ्लेशन देखेंगे 7-7% के आसपास है। अभी यूएस में इन्फ्लेशन का डाटा रिलीज हुआ था 9.1%, हाईएस्ट इन 41 इयर्स, 41 साल में वो सबसे हाईएस्ट इन्फ्लेशन है यूएस में। उनके बैंकों ने 1% इंटरेस्ट बढ़ाया, मतलब वहां ऑलमोस्ट इंटरेस्ट डबल हो गया, वहां इंटरेस्ट बहुत कम होता है। 1% इंटरेस्ट बढ़ाने का मतलब है, मतलब तूफान आ गया वहां पे। कनाडा में 1% इंटरेस्ट बढ़ा। अच्छा, तब मैंने देखा था न्यूजीलैंड में आधा परसेंट इंटरेस्ट बढ़ा, तो कल मुझे समझ नहीं आता न्यूजीलैंड वालों ने क्यों बढ़ाया, अब समझ आया कि न्यूजीलैंड वालों ने क्यों बढ़ाया। हमारे यहाँ कोई इंटरेस्ट रेट में चेंज नहीं। अगर आप देखेंगे हमारा इन्फ्लेशन ओवरऑल एशियन एवरेज, आप pakistan की बात करें तो 27 से 34% का इन्फ्लेशन है, हमारा इन्फ्लेशन अभी एशियन एवरेज से कम है। अब मैं इकोनॉमिक आउटलुक की बात करता हूँ, हमारा जीडीपी का ग्रोथ 8.5% है। अब आते हैं आरजू जी यूरोपियन यूनियन पे, और अगर आपको याद होगा मैंने शायद 2-3 महीने पहले आपके शो पे प्रेडिक्ट किया था और भी चैनल्स में, मैंने कहा एक क्वार्टर में अगर एशियन यूक्रेनी लड़ाई नहीं रुकती यूरोप में रिसेशन आएगा। यूरोप में रिसेशन की बातें हो रही है, ये मैं प्रेडिक्ट कर चुका हूँ 3 महीने पहले आपको याद।
हम्म। हम्म।
और मैंने तब आपको बताया था यूरोप का आउटलुक जो है 2.5% के आसपास आएगा। यूरोप का इकोनॉमिक आउटलुक 2.6% होगा।
हम्म।
अब 2.3 की कोई बातें कर रहा है, 2.6, 2.3, अगले साल 1.3%। जर्मनी में the cost of energy will go 3 times next year. Russia gas pipeline बंद कर चुका है। ये रही यूरोप की बात। अब आते हैं यूएस में। यूएस में अभी जो है ये करीब 2.3% अभी GDP growth, next year 1.3 to 1.6%। China 3.6%, अगले साल का आंकड़ा ही नहीं है। अब भी 80 करोड़ लोग कोविड के नाम पे बंद है। हमारा 8.5%, अगले साल 6.5 टू 7.5%, ठीक है। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व की बात होगी, इन्फ्लेशन की बात होगी। अब आप इन्फ्लेशन pakistan से कंपेयर करिए, टर्की में करीब 43% है, 73% तक पहुंच गई थी। इन्फ्लेशन यूरोपियन मार्केट्स में भी ऑल टाइम हाई है, अभी करीब 6-7% है। अगर आप करेंसी डिवैल्यूएशन की बात करें, पूरे टाइम पिछले टाइम एशिया में हर करेंसी 8.5 से 9% नीचे गई है। इंडियन रुपीज और एक करेंसी जो करीब 7% डॉलर के अगेंस्ट नीचे गई। पहली बात इन्फ्लेशन नहीं है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट हमारा 6-7% के आसपास है, इन्फ्लेशन कंट्रोल्ड है, फॉरेन एक्सचेंज कंट्रोल्ड है, इकोनॉमिक आउटलुक की बात की मैंने।
हम्म।
और यहाँ मैं एक और इम्पोर्टेंट चीज लाना चाहूंगा कि जो मेन चीज आती है, ये हो क्यों रहा है, दो चीजें होती है, food and fuel, cost of living depends on that. हमारा food world over today is expensive by 42% and fuel is expensive by 55%। Food और फ्यूल।
अब आप फूड की बात करें, हमारे पास इतना खाना है, इतना वीट है कि हम पूरे दुनिया को खिला सकते हैं। अपने लिए तो 2-5 साल का है। हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व इतना आरजू जी, अगर 10 से 12 महीने एक नया पैसा नहीं आएगा तब भी हम सर्वाइव कर लेंगे। एक नया पैसा नहीं आएगा जो संभव नहीं है। हमारे एक्सपोर्ट्स ऑल टाइम हाथ में 760 FDI यहाँ आया लास्ट ईयर में $83 billion, which is highest in the world। Startups को मिला $36 billion, which is highest in the world। Startup 1600 से 72,000 हो गए, 100 से ज्यादा यूनिकॉर्न हो गए, 3 डेकाकॉर्न हो गए और 10 इन मेकिंग। ये मैं आपको एक बड़ी इकोनॉमिक आउटलुक की बात कर रहा हूँ। अब रही फ्यूल की बात, हमने जो रशिया से तेल लिया, हमने $1 में 30 से $35 बचाए एक बैरल में, और that has saved us billions of dollars of rupees। और इस सब ने हमने एक मास्टर स्ट्रोक चला, जहां जिसमें दुनिया की बहुत नजर नहीं गई, दुनिया वालों ने देखा नहीं उसको। वो मास्टर स्ट्रोक ये था आरजू जी कि हमने रुपी ट्रेडिंग शुरू कर दी। अभी 18 से 24 कंट्रियों में रुपी एज अ करेंसी चलती है। हमने चुपचाप बिना कुछ हौल हंगामा किए रुपी की ट्रेडिंग शुरू कर ली। रुपी की ट्रेडिंग का मतलब अब हम रशिया को रुपयों में पैसा दे सकते हैं, कतार में रुपी चल रहा है, यूएई में रुपी चल रहा है, श्रीलंका को अगर क्रेडिट लाइन देनी है डॉलर में लेने की जरूरत नहीं है, रुपयों में ले सकते हैं। ईरान से अगर तेल खरीदना, अब डॉलर की जरूरत नहीं है, अब हम रुपयों में तेल खरीद सकते हैं ईरान से। तो ये जो रुपी ट्रेडिंग हमने कर ली, इससे हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बचता है, हमें हर जगह फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व की जरूरत नहीं। और धीरे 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 एक रुपी को हमने एक इंटरनेशनल करेंसी बनाया।
देने की जरूरत नहीं।
Indian rupee is a global currency। जो चाइनीज युआन जिंदगी भर नहीं कर पाया, हमने वो गेम 2 महीने में करके दिखा दिया। ये सब भी चलता रहा। हमने रफेल भी खरीदा, आखिरी रफेल भी आ गया। हम चिनूक अपाची भी खरीद रहे हैं, चाइना को भी जवाब दे रहे हैं। और चाइना के बैंकों में रूरल एटीएम में पैसा नहीं है, वहां रूरल लोग जनता को पैसा नहीं मिल रहा। ये आपने देखा होगा। हमारे यहाँ ऐसी लिक्विडिटी की कोई प्रॉब्लम नहीं। This is how the survey says there is 0% chance of recession in India।
एक तरह से बहुत ज़बरदस्त काम किया जा रहा है और मेरा ख्याल है कि अगर ऐसा हो जाए और अगर ऐसा हो रहा है तो मेरे ख्याल है भारत में रहने वालों के लिए तो बहुत अच्छा होगा और काफ़ी उनको फ़ायदा हो सकता।